अगर आप एक freelancer हैं या फिर आपको कोई भी बिजनेस है, एक ऐसी चीज है जिसकी आपको इन दोनों ही केसेस में बहुत ही रेगुलरली जरूरत पड़ती रहेगी, leads की। जो चीज आपको मिलती है lead generation के प्रोसेस से। बहुत ही आम भाषा में बताऊं तो lead generation मतलब कि ऐसे लोगों तक पहुंचना जिनको आपके काम में इंटरेस्ट हो सकता है, जो आपके प्रोडक्ट को या सर्विस को खरीद सकते हैं। तो बहुत ही ऑब्वियस बात है कि हर किसी को इसकी जरूरत होती है। अब वैसे तो मैं lead generation के ऊपर, कोल्ड ईमेल की स्ट्रेटेजी के ऊपर काफी वीडियोस पहले कर चुका हूं, पर यहां पे जरूरत है for me to share the ultimate lead generation strategy for 2024। और जितने भी तरीके यहां पे बता रहा हूं, those are all 100% free. पहला तरीका है दी मैनुअल वे, मेरा खुद का फेवरेट तरीका उन केसेस के लिए जहां पे आपको बहुत ही एब्सोल्यूट क्रीम leads को जनरेट करना होता है, ऐसे लोगों तक पहुंचना होता है जहां पे हर एक बंदा आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अब ये उन केसेस में बेस्ट फिट होता है जहां पे आपको पता है कि आपकी बहुत ही स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट क्या है, क्या आप चाहते हैं और कौन ऐसे बहुत ही कम लोग हैं जो आपके उस काम में आपको हेल्प कर सकते हैं या फिर आपके काम आ सकते हैं। और क्योंकि यहाँ पे हर एक चीज मैनुअल होती है, this take things to a very very high personalization format, जहां पे आपको जिसको कांटेक्ट करे उसके बारे में हर एक चीज पता होती है, उसके काम के बारे में हर एक चीज पता होती है। और आप जब एक कोल्ड ईमेल ड्रॉप करते हैं तो आपकी वहां पे हर एक चीज की रिफ्लेक्शन साफ नजर आती है, जिसकी वजह से जो कन्वर्जन के चांसेस हैं वो बहुत हाई हो जाते हैं। अब नॉर्मल कन्वर्जन ऐसा बोला जाता है इंडस्ट्री में 8 से 10% के आसपास होता है, यानी कि अगर आप 100 ईमेल्स भेजते हैं तो आपको 8 से 10 रिप्लाईज आते हैं, और उन 10 रिस्पॉन्स में से भी जो आपके पास में एक्चुअल कन्वर्जन होता है वो होगा शायद 1 या 2, यानी कि 100 लोगों को ईमेल भेजने के बाद में आपको एक्चुअली में कन्वर्जन मिलेगा जो आप प्रोडक्ट या सर्विस बेच पाएंगे वो होगा मात्र 1 या 2 लोगों को। इस वजह से ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आपके पास में जितने क्वालिटी लीड होगी उतना ही आपका कन्वर्जन हाई होगा। अब मैनुअल वाले केस में पर्सनली मैंने देखा है 40 से 60% कन्वर्जन रेट, यानी कि अगर मैंने 10 लोगों को ईमेल भेजा है तो मैं 4 से 6 लोगों को बहुत ही इजीली कन्वर्ट कर पाऊंगा। And that is the reason जो मैनुअल तरीका है वो बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव होता है। पर देखो यार, ये आपके काम के नेचर पे भी डिपेंड करता है। हर कोई काम मैनुअल तरीके से अगर आप स्ट्रैटेजी अप्लाई करने की कोशिश करेंगे तो it will not be the best fit for you, क्योंकि ये तभी काम करता है जो आपकी जो वैल्यू एसोसिएटेड है वो काफी हाई टिकट है, यानी कि हर एक कन्वर्जन से आपको काफी अच्छा पैसा मिलता है। वहीं अगर आपको हर एक कन्वर्जन पे कम पैसा मिलता है तो आपके लिए it makes sense to reach out to more people, और आपका काम एक दो लीड कन्वर्जन से नहीं चलने वाला है। You will have to focus on thousands and thousands of conversions, जो पॉसिबल होगा जब आप हजारों लोगों को या लाखों लोगों को रीच आउट करेंगे through lead generation process and cold emails. तो मैनुअल तरीका उस चीज में एप्लीकेबल नहीं है। Hence we will move to strategy 2, जो है गूगल मैप्स एक्सट्रैक्टर। अगेन ये भी डिपेंड करेगा आपकी किस तरीके की ऑफरिंग है, किस रीजन से आप उन लोगों को ढूंढना चाहते हैं। अब अगर मान लीजिए आप वेबसाइट्स में हैं या Social Media मैनेजमेंट में हैं, या अगर आप कोई ऐसे तरीके की सर्विस को ऑफर कर सकते हैं जो गूगल मैप पे लिस्टेड जो बिजनेस प्रोवाइडर्स हैं कहीं ना कहीं उनसे काम निकाल पाएंगे, तो आपके लिए ये स्ट्रैटेजी काफी बेस्ट रहेगी। अब ये करने के लिए आपको सिर्फ गूगल मैप को ओपन करना है। जिस तरीके की भी सर्विस प्रोवाइडर को आप ढूंढ रहे हैं, जिस भी सिटी में, आप उसको सर्च कर लेंगे गूगल मैप पे। अब इस वीडियो में एग्जांपल के तौर पे मान लो कि मुझे बेकरीज इन सिडनी के ऊपर फोकस करना, क्योंकि मैं उन्हें कॉन्टैक्ट करना चाहता हूं ताकि मैं उन्हें कहीं ना कहीं वेब डेवलपमेंट की सर्विसेज को बेचूं या फिर मैं उन्हें हेल्प करूं in listing top on Google Maps. तो मैंने यहाँ पे गूगल मैप में सर्च किया। सर्च करने के बाद में I will extract all these details, यानी कि उनके बिजनेस का नाम, उनकी वेबसाइट, उनकी ईमेल आईडी, उनका कॉन्टैक्ट नंबर, ताकि मैं उन्हें कॉन्टैक्ट कर पाऊंगा फॉर माय सर्विसेज. अब अगर यही चीज मैं मैनुअली करता हूं तो हजारों चीजें करते करते मेरा पता नहीं क्या हो जाएगा, शायद मुझे बिजनेस बंद करना पड़ जाएगा। इस वजह से I will use some automated tools like GMap Extractor. अब ये वैसे तो एक पेड टूल है, पर आपको यहाँ पे हजार लीड जनरेट करने के लिए ऑप्शन देता है हर एक महीना। और ये चीज मुझे बताने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, हजार लीड खत्म होने के बाद में if in case you need even more, you can actually create another account and you can repeat the same process. इनके क्रोम एक्सटेंशन को यूज करके you can easily extract all these details and you can start contacting all these people. अब चाहे वो कोल्ड कॉलिंग हो या cold email, strategy is all yours. हाँ, मैं समझता हूं यहाँ पे ईमेल एड्रेसेस आपको काफी सारे केसेस में नहीं मिलते हैं, hence we will move to the strategy number 3, जो कि है मेरा फेवरेट गूगल सर्च की स्ट्रैटेजी। अब ये चीज मैंने आपको पहले भी बताई है, पर यहाँ पे थोड़ा सा और इसको एडवांस करते हैं। यहाँ पे हम गूगल सर्च को यूज करके सर्च करने वाले सेम चीज, मैंने यहाँ पे सर्च किया बेकरीज सिडनी और उसके साथ में ईमेल एड्रेस में मैंने यहाँ पे लगा दिया एट जी मेल डॉट कॉम। अब मुझे पता है काफी सारे लोग ऐसे भी हो सकते हैं जो, जो जीमेल को यूज नहीं करते हैं, वो याहू को या और किसी चीज को भी यूज करते होंगे। तो मैं क्या करूंगा, हर एक ऐसे चीज के बीच में और लगा दूंगा और जितने भी प्राइमरी ईमेल प्लेटफॉर्म्स हैं मैं उसको यहाँ पे इंक्लूड कर दूंगा, ताकि जो भी सर्च में भी ईमेल आईडी मेंशन हो मुझे हर एक चीज वहां पे मिल जाएगी। और ये चीज आने के बाद में I can use free Chrome extensions like instant data scraper, या फिर अगर मैं चाहूं तो मैं चैट जीपीटी को भी यूज कर सकता हूं इसी चीज को एक्सट्रैक्ट करने के लिए। इंस्टेंट डेटा स्क्रैपर यूज करने के केस में मुझे सिर्फ यहाँ पे क्लिक करना है और एक्सेल फाइल को डाउनलोड करना है। वहीं अगर मैं चैट जीपीटी को यूज करना चाहता हूं तो I will just go write a small prompt जो आप चेंज कर सकते हैं अपने हिसाब से, क्या क्या फील्ड की रिक्वायरमेंट है वो आप वहां पे डाल दीजिए और पूरे के पूरा डेटा को जो पूरा पेज है उसको कॉपी पेस्ट कर दीजिए and just hit enter and now it will do the magic और आपके सामने वो जो, जो भी डेटा है वो क्रिएट करके सामने लाके दे देगा, which is absolutely easy way of doing things. और आपको साथ में वहां पे हर एक ईमेल एड्रेस भी मिल जाता है। अब मान लो कि मैं इस चीज को और स्पेसिफिक करना चाहता हूं, किसी एक ग्राफिक डिजाइनर को या फिर एक वीडियो एडिटर को या फिर कोई स्पेसिफिक सर्विस प्रोवाइडर को ढूंढना चाहता हूं या फिर कोई एक बिजनेसमैन को ढूंढना चाहता हूं जो फाउंडर हो, को फाउंडर हो, किसी भी तरीके की रिक्वायरमेंट है, I can always put that in the Google search. वहीं पे इसको और स्पेसिफिक बनाने के लिए अगर मैं चाहता हूं कि कोई स्पेसिफिक वेबसाइट पे ही मैं इन चीजों को ढूंढूं तो I can just add site colon उस वेबसाइट का नाम, वो करने के बाद में मैं हर एक चीज को सर्च कर सकता हूं। दैट कुड बी LinkedIn के हिसाब से या Instagram के हिसाब से या येलो पेजेस के हिसाब से, हर एक चीज पॉसिबल होगी using any specific website and you are sorted. इसके बाद में all you have to do is create some amazing cold email के टेम्पलेट्स और कस्टमाइज करो और 20 से 30 ईमेल हर एक दिन भेजो and I am pretty sure you can definitely do wonders. अगर आप इसका ऑटोमेटेड तरीका यूज करना चाहते हैं तो you can always use email marketing के जो प्लेटफॉर्म्स होते हैं, काफी सारे पेड हैं, कुछ आपको फ्री लिमिटेड देते हैं, वो आप यूज कर सकते हैं to send all these automated emails. और मैं सजेस्ट करूंगा as a beginner you should always start something जो मैनुअल तरीके से हो रहा है, हाईली कस्टमाइज हो रहा है, ताकि कन्वर्जन के चांसेस हाई होते हैं। And with this I am done sharing three amazing strategies जो Ultimate Lead Generation strategies हैं हर एक बिजनेस और freelancer के लिए जो आप यूज कर सकते हैं इन द ईयर 2024 और उसके बाद में भी कभी भी। वीडियो पसंद आता है जाने के पहले लाइक जरूर कर देना, शेयर कर देना इस वीडियो को, बिकॉज वाई नॉट। बाकी मैं मिलूंगा आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and keep hustling.